बात करेंगे Amber Enterprise Limited की तो आज के दिन भी देख सकते हैं 13 प्लस पॉसेंट के हिसाब से यह चल रहा है अगर इसको Daily Candle के चार्ट में देखेंगे तो कल इसमें एक बहुत बड़ी मंदी दिखाई दी थी पूरा मार्केटी गिरा हुआ था तो यह भी गिरा हुआ था लेकिन लोग करना ही पड़ता है मैंने हमेशा बोलाए कि अब यह जो Upper Bollinger और Lower Bollinger है इससे बहुत जादा बाहर कोई भी Candle रह नहीं सकता ठीक है तो इसलिए यहां पर यह बाहर चला गया था पिछले दिन तो अगले दिन इसको क्या करना था इसको Balance करना था और आज के दिन देख सकते ह है फिर से उसमें तेजी दिखाई दे रही है तो Chances अभी भी जो है इसके अच्छे रिजल्ट शो करने के ही बन रहे है और गाईज यहां देखिए बात करते करते इसके रिजल्ट भी Announce हो चुके थे Already यहां 21 करोड का इसका Q2 का रिजल्ट आया है जो कि पिछले साल के Same Quarter से आप Compare करेंगे तो बहुत ही अच्छा दिखाई दे रहा है और अभी अगर इसे हम लोग Year on Year पे भी चेक करेंगे तो आपको 194 करोड का Last 12 Month का डेटा दिखाई दे रहा है जो कि Already पिछले साल से भी Better है और उसके पिछले साल से भी Better है मतलब All Time Better इसका Result अभी Already Last 12 Month का दिखा र रहे हैं तो अभी अगर आप New Entry के लिए देख रहे हो तो अभी फिलाल यह सही नहीं रहेगा क्योंकि Already बहुत भाग चुका है अगर Entry करनी थी तो इस Zone में कहीं पे कर सकते थे जहां पे हमने की थी Entry Otherwise अभी इसका PE Ratio भी देखेंगे तो Median से काफी उपर इसका PE चला गया